हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TargetCivilServices में। आज है 12 जनवरी और 12 जनवरी से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनने वाले हैं सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं, तो यह दोस्तों बनाया गया है वी के त्रिपाठी जी को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। तो याद रखना आपको कि रेलवे बोर्ड के जो नए अध्यक्ष और सीईओ है वो किसे नियुक्त किया है दोस्तों, तो वी के त्रिपाठी जी को। और आप देख सकते हो ये है वी के त्रिपाठी। यहाँ पे हम बात करें दोस्तों इंडियन रेलवे की, तो ये जो वी के त्रिपाठी है इन्होंने किसका स्थान लिया है, तो सुनीत शर्मा का इन्होंने स्थान लिया है। और ये जो भारतीय रेलवे दोस्तों इसकी स्थापना कब की गई थी, तो अठारह सौ तिरपन में की गई थी। साथ ही मैं आपको बता दूं कि इंडियन रेलवे का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में रेलवे मंत्री कौन है, तो यह अश्विनी वैष्णव है। तो याद रखना है दोस्तों कि रेलवे बोर्ड के जो नए अध्यक्ष और सीईओ है वो कौन बने हैं, तो यह वी के त्रिपाठी बन गए हैं। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किए थे उनके रिविजन की। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं लास्ट क्लास के क्वेश्चन के रिवीजन की। तो पहला क्वेश्चन था कि हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, तो यह बनाया है शेफाली वर्मा को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन था कि खेलो इंडिया 2023 की मेजबानी निम्न में से किस राज्य को सौंपी गई है, तो यह सौंपी गई है दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है कि ई गवर्नेंस पर 24वें राष्ट्रीय सम्मेलन का जो आयोजन है वो कहाँ पर हुआ है, इसका आयोजन किया गया था दोस्तों हैदराबाद में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केरल राज्य चलचित्र अकादमी का जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया गया है, तो यहाँ बनाया है दोस्तों रंजित बालकृष्ण को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है, तो यह नियुक्त किया है उर्जित पटेल को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में जम्मू कश्मीर और सऊदी अरब अमीरात के बीच कितने मिलियन डॉलर निवेश का करार किया गया है, तो यह करार हुआ है दोस्तों 100 मिलियन डॉलर के निवेश का। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। क्वेश्चन था कि देश की पहली वाटर टैक्सी सेवा कहाँ पर शुरू होने जा रही है, तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो हो रही है मुंबई में। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। और अगला क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो यहाँ मनाया जाता है दोस्तों दस दस जनवरी को। तो करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे ऑप्शन फोर। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने लड़की के विवाह पर कानून बनाकर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है, तो यह घोषणा की है दोस्तों फिलीपींस देश ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। आपके लिए पहला क्वेश्चन है कि उनहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 से किसे बेस्ट एक्टर इन ड्रामा से सम्मानित किया है, तो यह सम्मानित किया विल स्मिथ को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। तो दोस्तों और यहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड की बात कर लेते हैं। तो ये जो बेस्ट एक्टर इन ड्रामा का जो अवार्ड है वो किसे दिया है? तो ये मैंने आपको बता दिया, विल स्मिथ को दिया है। यहीं पे हम दोस्तों बात करें बेस्ट एक्टर इन कॉमेडी है, इसका अवार्ड किसे दिया है? तो म्यूजिकल एंड्रयू गारफील्ड को दिया गया है। यहीं पे हम बात करें बेस्ट एक्ट्रेस का, तो यह दोस्तों इन ड्रामा में निकोल किडमैन को दिया है। यहीं पे हम बात करें बेस्ट एक्टर टेलीविजन में जो ड्रामा का अवार्ड है वो किसे दिया है? तो जेरेमी स्ट्रॉन्ग को दिया है। अगला पॉइंट है दोस्तों कि बेस्ट एक्टर कॉमेडी म्यूजिकल का जो अवार्ड है वो किसे दिया है? तो जेसन सिद्दीकी को। और यहीं पे हम बात करें best actor in supporting role यह किसे दिया गया है? तो ओ तो ओ योंग सू को दिया गया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू विल स्मिथ को यह अवार्ड दिया गया है। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि प्रधानमंत्री ने हर साल किस दिन वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। तो सिखों के दसवें गुरु गोविंद गुरु गोविंद सिंह की जयंती प्रकाश वर्ष के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह एक बड़ा ऐलान किया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पीएम मोदी ने कहा है कि इस साल से 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। पीएम मोदी ने यह भी कहा है कि यही गुरु गोविंद सिंह के चार साहिबजादों को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। और देश भर में बाल दिवस पहले दोस्तों याद रखना आपको 14 नवंबर को मनाया जाता है, लेकिन वीर बाल दिवस कब मनाएंगे? तो यह 26 दिसंबर को मनाएंगे। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का जो नाम है वो किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो यह घोषणा की है दोस्तों जनरल विपिन रावत के नाम पर रखने की। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। तो उत्तर प्रदेश के एक सैनिक स्कूल का जो नाम है अब दोस्तों वह देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मतलब सीडीएस जनरल विपिन नाम से जाना जाएगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है वो मैनपुरी सैनिक स्कूल जिसका नाम अब क्या रखा जाएगा? जनरल विपिन रावत के नाम पर रखा जाएगा। और यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे थे उत्तर प्रदेश राज्य की, जिसके वर्तमान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है और यहाँ के जो गवर्नर है वो आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है दोस्तों वो याद रखना ये लखनऊ है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन दोस्तों कि भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो यह दोस्तों किसे बनाया गया है? भरत सुब्रमण्यम को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो भारत के युवा शतरंज खिलाड़ी भरत सुब्रमण्यम देश के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। इन्होंने दोस्तों इटली में एक टूर्नामेंट में तीसरे और अंतिम ग्रैंड मास्टर का मानदंड हासिल कर यह उपलब्धि हासिल की है। और ये जो भरत सुब्रमण्यम है यह दोस्तों महज चौदह वर्ष के हैं। ये जो भरत सुब्रमण्यम है यह कहाँ के रहने वाले हैं? तो यह चेन्नई के रहने वाले हैं। साथ ही यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो बहत्तरवां शतरंज ग्रैंड मास्टर है यह खिताब किसने जीता था? तो यह मित्राभ गुहा ने जीता था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन थर्ड। यहाँ पे हम दोस्तों बात करें शतरंज की, तो विश्व में जितने भी शतरंज के खेल होते हैं उसे रेगुलेट कौन करता है? तो यह फिडे रेगुलेट करता है।
मतलब इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के द्वारा शतरंज के खेल रेगुलेट किए जाते हैं, जिसकी स्थापना दोस्तों 20 जुलाई 1924 को की गई थी और इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? यह आर्करी डोवर कोविच है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है शतरंज खेल से जो आपको याद रखने हैं। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपके लिए कि हाल ही में कि गुजरात के केवड़िया रेलवे स्टेशन का जो नाम है वो बदलकर अब क्या कर दिया है? तो इसका नाम कर दिया है दोस्तों एकता नगर रेलवे स्टेशन। यहाँ पे करेक्ट आंसर है, यहाँ पे करेक्ट आंसर है option four Ekta Nagar railway station. तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रेल मंत्रालय ने गुजरात के नर्मदा जिले में केवड़िया रेलवे स्टेशन का जो नाम है वो अब बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन करने की घोषणा की है। यहीं पे हम आपको बता दें कुछ बदले गए नाम की, जैसे कि मध्य प्रदेश का जो पातालपानी रेलवे स्टेशन है दोस्तों, इसका जो नया नाम है वो तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया है। यहीं पे हम बात करें हबीबगंज रेलवे स्टेशन की, तो इसका जो नया नाम है वो रानी कमलापति रेलवे स्टेशन है। और यहीं पे हम दोस्तों बात करें फिरोजाबाद रेलवे स्टेशन की, जिसका नया नाम क्या है, तो यह अयोध्या कैंट है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि ये जो फेसबुक कंपनी है इसका नया नाम क्या है, तो मेटा है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है बदले गए नाम से जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वास्थ्य मिशन ने किस राज्य में निरामय परियोजना की शुरुआत की है? तो यह शुरुआत की है दोस्तों असम राज्य में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन असम ने पिरामल स्वास्थ्य और सिक्कों के सहयोग से 8 जनवरी 2022 को परियोजना परियोजना निरामय शुरू की है। दोस्तों कि इसे राज्य में सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल वितरण को मजबूत करने के लिए डिजिटल स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी के प्रदर्शित करने के लिए लॉन्च किया है। तो याद रखना आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है दोस्तों कि ये जो निरामय परियोजना है इसकी जो शुरुआत है वो किसने की है, तो असम राज्य ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन टू। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए कि किस राज्य की सरकार ने कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है? तो यह की है दोस्तों आंध्र प्रदेश राज्य ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। वैसे जगनमोहन रेड्डी ने राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं इनकी सेवानिवृत्ति आयु 60 से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है। साथ ही अमरावती में कई कर्मचारी संघों के साथ बैठकों में मुख्यमंत्री ने जनवरी 2022 से नया वेतनमान लागू होने पर 23% फिटमेंट की घोषणा भी की है। दोस्तों वित्तीय लाभ पहली अप्रैल 2020 से लागू होगा और बड़ा वेतन नाम बकाया महंगाई भत्ते के साथ जनवरी 2022 से प्रभावी होगा। तो याद रखना आपको कि किस राज्य की सरकार ने कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है, तो यह आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने। करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे ऑप्शन टू। और आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है दोस्तों आपके लिए कि हाल ही में पंजाब राज्य के नए पुलिस महानिदेशक कौन बने हैं, इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और साथ ही दोस्तों आपको बताना है कि पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले।